गुड मॉर्णिंग स्टूरीं बच्चों आज मैं आगे के जी के कन्वेशेशन कराऊंगे आपको बेभी और पिग िसकॉल्ड पिग के बीबी को क्या कहते हैं पिगलेट बेभी और डॉग इसकॉल डॉग के बीबी को क्या कहेंगे पपी Baby of cat is called Cat के baby को क्या कहेंगे Kitten Color of milk is Milk का color क्या होता है बिटा White Milk is white color Color of grass is Grass की color को क्या कहते है कौन सा color होता है मतलब grass का Grass is gray Conversation चलिए Read means क्या होता है पढ़ना Read means पढ़ना Write means लिखना Give means देना Take means लेना Do means करना Go means जाना Come means आना Sleep means सोना Weep means रोना Sit means बैटना Stand means खड़े होना आपको इन सब के मिनिंग जरूर पता होने चलिए अब कभी कभी हम कहते हैं किसी को अच्चा फिर मिलेंगे तो क्या बोलते हैं Buy, see you अच्चा फिर मिलेंगे Buy, see you Please give me a glass of water अगर आपको किसी से एक glass पानी मांगना हो कि मुझे एक glass मानी दे दीजे तो आप English में इसको कैसे convert करेंगे Please give me a glass of water कभी आप कहते हैं मैं अभी आ रहा हूँ या मैं अभी आ रही हूँ तो आप उसको क्या बोलेंगे I am just coming कभी कभी मैं भी तो कहते हैं चुप रहो तो उसको क्या बोलते हैं Keep quiet मैं बोलते हैं चाबाज तो well done सुन्दर को क्या बोलेंगे अर्ती सुन्दर beautiful अब मैंने पूछा है जैसी आपकी मर्जी तो आप क्या बोलेंगे As you like अगर आपको यह बोलना है जैसी आपकी मर्जी तो आप इस sentence को कैसे बोलेंगे English में As you like कभी कभी आप कहते हैं मैं से गलती हो गई या फिर मुझे को बहुत दुख हो रहा है इस बात को तो आप क्या बोलेंगे I am very sorry अच्छा ओके हम कहते हैं न अच्छा अच्छा चलो ठीक है ओके जल्दी करो हम कहते हैं जल्दी करना है उसकी इंगलिश क्या होगी hurry up please जल्दी करिये hurry up please ओके बच्छो यह सौंग है आपको यह सौंग भी लन करना है मैं यह एक्जाम में सुनूंगी आपसे God loves it so wonderful God loves it so wonderful Oh wonderful love So high you can't get over it So deep you can't get into it So wide you So wide you can't across it Oh wonderful love God loves so wonderful ओके बच्चो आपको यह repeat भी करना है learn भी करना है Bye